28 दिसंबर 850 सी यह अखिल भात यह कॉंग्रेस पक्ष का स्थापना दिवस कॉंग्रेस पक्ष की ओर से संपुर्ण देश, ग्राम, शहर, तालुका, राज्य वो देश इस्तर पर मनाया गया चंद्रपूर शहर जीला कॉंग्रेस कमिटी वो विधर्व किसान मजदूर कॉंग्रेस की ओर सी 28 दिसंबर को कॉंग्रेस पक्ष का स्थापना दिन 131 वा वर्धापन दिन निमित 131 ब्लैंकेज का वो प्रतेक एक किलो के तौर पर 131 किलो चावल का विदरन के आ गया इस वक कॉंग्रेस की जेश्ट निता पुरसांसत नरिश बाबु पुगलिया चंद्रपूर शहर जीला कॉंग्रेस अध्यक्ष गजानन गावंडे चंद्रपूर जीला कॉंग्रेस की महा सचूत था नगर सेवक अशोक नागपुरे प्रविन पडवेकर संजे महा डोडे बलारपूर नगर सेवी का छायताय मडावी पूर्व नगर अध्यक्ष घंशा मुल चंदानी देवेंद्र आरिया मनपा गटनेता प्रशांत दानव कॉंग्रेस के ओबीसी विभाग के चंद्रपूर जीले के अध्यक्ष देवेंद्र बेले प्रशांत घाटे कामगार नेता चंद्रशिकर पोड़े बाबुलाल करुनाकर असलम भाई राजुलाहांगे अमोल हलधर नीताई घोष आधी कॉंग्रेस के कारेकरता वो पधादी कारियों ने गुरुमावली मंदीर महाकाली मंदीर पागल बाबानगर आधी परिसर की भीगशुक फकीर वो गर्जु लोगों को 131 ब्लैंकेट का विद्रन किया साधी अनाश के तौर पर प्रत्यक वेक्ति में एक किलो चावल ऐसा 131 किलो चावल विद्रन किया साधी कॉंग्रिस कारिया ले में महात्मा गांधी इनकी प्रतिमा को मालयारपन की गए इस आउसर पर कॉंग्रिस के जेश्ट निता पुरसांसत नरेश बाबु पुगलिया ने पक्ष के स्थापना से आज तक कॉंग्रिस ने किये देश विकास काम संबंद वह गरीब मजलुम पीडितों के लिए चलाई विकास योजना की जानकारी उपसीतों के समक्ष दी साधी या आभान भी किया कि हाले की स्थिती में जातियवादी वह धर्मास्त शक्तियां सर उठा रहे है जाती जाती में वह धर्म धर्म में तेल निर्मान कर सलोखा बंदु भाव वह समता इस मौलिक तद्व को देने का प्रयास किया जा रहा है ऐसी स्थिती में कॉंग्रेस कार्यकरताओं ने देश की अखंडता को कायम रखने के लिए धर्म निर्पेक्षता तद्व पर विश्वास रख सत्यवा अहिंसा के मार्ग से कार्य करना जरूरी है कार्यक्रम का संचालन जिलादेश गजानन गावन देने किया और आभार प्रदर्शन प्रविन पड़वे करने किया अब मेरं एए कार्य करना जिलादेश गजानन एवर कुणारने कार्य कर दोख में कि अगरे में निर्पार पर प्रविए कर दोख प्रवियों प्रविए ऑ मार्म निर्झेज वागना रिख ऊजए टाल जैदरीश हमें ज्यानने है शेहर जिल्ला कॉंग्रेस कमेटी चंदरपूर तथा विधर किसान मजदूर कॉंग्रेस इनके मादिम से कॉंग्रेस का वर्दापन दिन आज बड़े दून दाम से मनाये गए कॉंग्रेस को 130 साव पूर्ण होकर 131 वर्ष में कॉंग्रेस ने प्रदारपन किया है देश के नहीं विश्व की सब में पुरानी बड़े पार्टी है और कॉंग्रेस के मादिम से इस देश को आजादी मिली है कॉंग्रेस के मादिम से 15 जवालान नहिरूज जी से लगा कर तो डॉप्टर मनमों सिंग जी के रेजिम तक के इस देश में जो भी विकास हुआ है उसमें मैक्जिमम बड़ी योजनाए कॉंग्रेस के समय आई भी है आज देश बड़े तकलीब के दौर से गुजर रहा है देश में जाती बादी शक्तियां अपना सर उठा रही है ऐसे हालां में कॉंग्रेस के कारेकरताओं से अपीर करता हूँ कि मिल जूर कर इस समश्य का मकाबला करें और ये कॉंग्रेस लोगसभा और जिदान सभा के चुनाओं के बाद हमारी जुरूर हार हुई है उसमें लेकिन उसके बाद जो भी रिजल्ट आए चाहे बिहा का रिजल्ट ले लीजिए चाहे दिल्ली का रिजल्ट ले लीजिए चाहे मध्य परदेश का लोगसभा के बाई एलेक्शन का रिजल्ट ले लीजिए महराज के ग्राम पंचायत नगर पंचाया तो नगर पुलिशत की चुनाओं के रिजट ले लिजे इसमें कॉंगरेस बड़े तेजी से उबर रही है दिल्ली में भी बीजेपी को मात करके दूसरे पार्टी ने सत्ता अपने हाथ में ली है तो बीजेपी का जो देर साल का कारेकाल इस देश में गया है और उस कारण देश की जनता इस पार्टी के काम के तरीकोई को पूरे तरह बढ़ से समझ चुकी है और खास करके बढ़ती हुई महिंगाई, बढ़ती हुई किसानों के आकमात्या बढ़ता हुई और दोगीक प्रतिस्तान जो बंध हो रहे है उसके कारण देश के अंदर लापों के आकामगार वेकार हुई है ये सब समस्याओं को लेकर आज देश का विट्टी हर भारती चिंटित है ऐसे हालत में कॉंग्रेस ये एक परिया है जो सभी जाती धर्मों के लोगों को साथ में लेकर देश का विकास करने की शम्ता रहने वाली और खास करके जिसके पास कोई वीजन है, विकास का दुष्टि कौन है और सभी भाषा वारे विक्तियों को सभी जाती धर्मों के लोगों को साथ मे ली जाने की श्रमता है वो पार्टी सिर्फ कॉंग्रेस है मेरी आज के वर्दापन दिन के शुबहुसर पर कॉंग्रेस के कारे करताओं से अपील है कि मिल जुलकर इस समझा का मकाबला करने के लिए और कॉंग्रेस को मजूद करने के लिए हम और आप मिलकर आगे बढ़ेंगे उसी प्रकार से देश के अंदर सभी जिलों में तौलुका लेवल पर और ग्राम लेवल पर बड़े दूम दाम से वर्दापन दिन मनाए जा रहा है चंदरपूर शहर जिला कॉंग्रेस कमेंटी और विदार किसान मज़ूर कॉंग्रेस के ओर से आज 131 लोगों को ब्लैंकेट का वाटप किया गया है हर बेक्टी को एक किलो अनाज के रूप में चावल दिया गया है और इसके अलावा भी जो लोग छुट गये उनको भी ब्लैंकेट देनी की टेहरी शहर जिला कॉंग्रेस कमीटी ने रखी है हमें उमीद है कि जो सोशित पिडित है जो बेक्षा मांग के अपना गुजारा करते है जै जो फकीर है यह जिनके पास कोई सहरानी ऐसे वेक्टियों को आपने आज थंडी के समय ब्लैंकेट का वितर्म किया है मैं शहर जिला कॉंग्रेस कमीटी को दन्यवाद दूँगा और हम उमीद करते हैं कि हमारे सभी नगर सेवक हमारे सभी कारिकरता हमारे सभी पदादिकारी और प्रिंटर ओर्डिशन के पदादिकारी कॉंग्रेस को मजबूत करने के लिए हम लोग इसके लिए अपने आपक आज कॉंग्रेस को मजबूत करें, सोनिय जी और राहुल जी के हाथ मजबूत करें, कॉंग्रेस को मजबूत करें, जलने वाद, जय हैं। हानी आज चन्दपूर शहर जिला कॉंग्रेस कमेटी वा विदर्ब किसन मजबूर कॉंग्रेस येंचा वतिन चन्दपूर शहराती ही कॉंग्रेस्टा एक्षे एक्तिसाव वर्धापन दिवस साधरा कन्यगा दा। पक्षेचा कार्याले आमदे कॉंग्रेस चे जेश्ट निते आधरन्या नरीबावव पूगलिया यह चा अल्देक्षे लेखाली एक कार्यकम गयाताला यह प्रसंगी महत्मा गांधियंचा प्रतिबेला मालारपन कलुन उपतितन्ना समोधित कर्तन्ना आधरन्या नरीबाव पूगलिया मणाले कि कॉंग्रेस परक्षेचा इतियास हा एक्षे थीस वर्षेचा आए यह एक्सी तीस वर्षा मदे कामदेस परक्षाने भारत देशा मदे प्रदियक कर्णा परंत सर्था चाविलिया है अपने सर्था कर्णा मदे शोच्षीत पिडित गदी बलोकांचा साथी उनुन त्यान आनेक कल्लान काली योजनार आपोलिला है एवड़स नवेतर देशा चा एकुलास विकासाचा क्षेत्रा मदे मदे उद्योक्षेत्रास हो की क्षेत्री शेत्रास हो की व्याबरिक्षेत्रास हो सर्वक्षेत्रा शेक्षेत्रास हो या सर्वक्षेत्रा मदे कामदेस परक्षाचा चा राजवटी मदे भरकूर योजन आपला देशा तेल समता एकता आनी बंदू तेला दड़ा जैल की गाई अशा प्राकत दर बीति जवातार निर्मान खेला है। आनी जाती धर्म पंत पक्ष यहां चा पासों नवित रहुन। आनी काइशच्च्च्च्च्च्च्च आनी काइशच्च्च एकनिस्ट रहुन।